Hello everyone, welcome to MM academy. तो अब तक जो है आपने सुन लिया होगा कि रात में इमरान खान को जो है प्राइम मिनिस्टर के पद से निकाल दिया गया, धक्के मार के इनको पार्लियामेंट से बाहर निकाल दिया गया। कंटिन्यूअसली पाकिस्तान के जो पूर्व प्राइम मिनिस्टर हैं वो यहाँ पे ये कह रहे थे कि हम आखिरी सांस तक जो है यहाँ पे लड़ेंगे, आखिरी तक हम लड़ेंगे नो कॉन्फिडेंस मोशन से। लेकिन एट लास्ट फाइनली हुआ ये कि इमरान खान को पार्लियामेंट से धक्के मार के जो है बाहर निकाल दिया गया। लेकिन अब कहानी यहाँ पे हो रही कि बहुत सारे लोग यहाँ पे ये डिमांड कर रहे हैं कि इमरान खान को जेल हो जाना चाहिए, इमरान खान को जो है तुरंत अरेस्ट करो। इसके अलावा जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर है उनको भी अरेस्ट करो, क्योंकि उन्होंने भी कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन किया है। पाकिस्तान का जो संविधान है उसका आर्टिकल 95 का जो है इन्होंने उल्लंघन किया है। ना देखो हुआ क्या है कि कल सुबह 10 बजे से पार्लियामेंट जो है बैठी है और ये 4 बार एडजॉर्न हो चुकी थी। जी हाँ, कोई डिसीजन यहाँ पे नहीं लिया गया, लेकिन फिर कुछ समय रुक के रात में 12 बजे के बाद जो है फाइनली मोशंस को यहाँ पे पास किया गया और बहुत सारे लोग इसी फेवर में थे कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को हटा देना चाहिए, मतलब नो कॉन्फिडेंस मोशन का जो है हम समर्थन करते हैं। और इस पे आपको ट्वीट भी देखने को मिलेगी, ये मरियम नवाज शरीफ की यहाँ पे ट्वीट है। Supreme Court of Pakistan must take immediate suo motu notice of brazen violation of its decision order arrest of Imran Khan, speaker deputy speaker before he blows everything up. Bureaucracy administration should refuse to comply with any orders coming from the government. तो बेसिकली कई सारे लोग यहाँ पे यही डिमांड कर रहे हैं कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को अरेस्ट कर लेना चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान के जो एयरपोर्ट्स हैं वो बिल्कुल हाई अलर्ट पे रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान में एक तरफ सिविल वॉर की भी जो स्थिति बढ़ रही थी। और इस पर आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा, Imran Khan government fall after midnight no trust vote. So basically Imran Khan की सरकार जो है अब फाइनली गिर चुकी है। और ये मैंने आपको बहुत पहले ही बता दिया था कि आने वाले समय में शहबाज शरीफ जो है प्राइम मिनिस्टर होने वाले हैं पाकिस्तान के। तो एक्चुअली में क्या हुआ है, किस तरीके से इस पूरी प्रोसेस को यहाँ पे फॉलो अप किया गया है, काफी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज क्यों कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना है, आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन पे आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा unacademy डॉट इन ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी लॉगिन कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप यहाँ पे ये समझ लो कि ये है पाकिस्तान की असेंबली। और देखो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे ये ऑर्डर दिया था और मैंने आपको वीडियो में बताया भी था कि 9 अप्रैल को वोटिंग होना है। अब 9 अप्रैल से सुबह से वोटिंग चालू हुई, 10 बजे जो है पार्लियामेंट यहाँ पे ओपन हुआ, सब सांसद यहाँ पे पहुंचे, लेकिन 4 बार पूरी असेंबली को एडजर्न कर दिया गया, 4 बार कोई भी डिसीजन नहीं हुआ। लेकिन फाइनली जब रात में 12 बज गए तो उसके बाद फिर से जो है यहाँ पे नो कॉन्फिडेंस मोशन को लाया गया और फाइनली उस पर जो है बात शुरू हुई और 174 मेंबर जो है इस पक्ष में थे कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो है इमरान खान, उनको हटा देना चाहिए, वो बिल्कुल इनकैपेबल है। इसका रीजन सिंपली ये है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ओपनली यहाँ पे स्पीच देते हैं देशों के बारे में ओपनली इन्होंने यहाँ पे यह भी कह दिया कि अमेरिका जो है यहाँ पे ये सब करवा रहा है, अमेरिका नहीं चाहता कि हम जो है प्राइम मिनिस्टर रहें, हमारी पार्टी जो है पावर में रहे। और इसकी वजह से मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि इमरान खान को बहुत ही बड़े लॉस से जो है यहाँ पे गुजरना पड़ रहा है। और अब फाइनली imrankhan Pakistan के पहले से प्रधानमंत्री बन गए हैं जिनको नो ट्रस्ट वोट के थ्रू जो है यहाँ पे रिमूव किया गया है, मतलब नो कॉन्फिडेंस मोशन के थ्रू जो है यहाँ पे रिमूव किया गया है। और इमरान खान शुरू से ही यहाँ पे ये कह रहे थे कि मैं अपनी लास्ट बॉल तक जो है यहाँ पे लड़ूंगा, मतलब टिल द लास्ट बॉल मैं यहाँ पे फाइट करूंगा। और इनका जो पूरा ड्रामा है वो यहाँ पे कोलैप्स हो गया। असेंबली ने रात में इनको धक्के मार के जो है बाहर निकाल दिया पाकिस्तान के पार्लियामेंट से। और पाकिस्तान में एक्चुअली में 342 सीट्स हैं, सरकार बनाने के लिए चाहिए 172 प्लस सीट, और अपोजिशन ने जो है ऑलरेडी यहाँ पे 174 मेंबर्स को जो है यहाँ पे सिक्योर करके रखा हुआ था, मतलब 174 मेंबर्स का सपोर्ट था इनके पास। तो नो कॉन्फिडेंस मोशन के साथ थे 174 लोग और फाइनली पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को जो है रिमूव कर दिया गया। और देखो मैं आपको एक चीज बता दूं कि जब वोटिंग हो रही थी तो इमरान खान की जो पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनके मेंबर जो है असेंबली से वॉकआउट कर गए वोटिंग के पहले ही, क्योंकि उन्होंने काफी कोशिश करी कि यहाँ पे वोटिंग ना हो, नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है यहाँ पे रुक जाए। इन्होंने काफी सारा यहाँ पे ड्रामा क्रिएट किया, लेकिन फाइनली कोर्ट ने इस चीज को यहाँ पे मेंशन किया था कि बिल्कुल वोटिंग जो है हो ही जाना चाहिए। और जब इमरान खान को ये लगा कि अब फाइनली वोटिंग यहाँ पे होगी और नो कॉन्फिडेंस वोट जो है इनके अगेंस्ट में पड़ना शुरू हुए, तो इन्होंने जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का ऑफिशियल रेसिडेंस है उसको जो है यहाँ पे वैकेट कर दिया, मतलब उसको यहाँ पे खाली कर दिया। और देखो मैं आपको बता दूं कि अगर 9 अप्रैल यानी कि कल वोटिंग नहीं होती तो बिल्कुल स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, इन सबको जो है यहाँ पे जेल हो जाती, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया था। और इन्होंने एक प्रिजनर को भी जो है यहाँ पे भेजा था, एक प्रिजनर वैन को भी यहाँ पे भेजा था कि अगर वोटिंग में कोई भी प्रॉब्लम होती है, ये वोटिंग होने नहीं देते, ये नो कॉन्फिडेंस मोशन को जो है यहाँ पे पास होने नहीं देते, तो स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, इनको जो है यहाँ पे अरेस्ट कर दिया जाएगा। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली ऑर्डर दे दिया था कि 9 अप्रैल की रात तक बिल्कुल जो है वोटिंग हो जाना चाहिए। और अब पाकिस्तान की सरकार में हमको एक मेजर चेंज देखने को मिलेगा। आने वाले समय में हो सकता है कि शहबाज शरीफ जो है पाकिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर हों। और फाइनली अंत में मैं आपको ये बता दूं कि क्या पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को जेल हो सकती है। देखो जो इन्होंने किया है वो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल। इन्होंने आर्टिकल 75 का जो है यहाँ पे वायलेशन किया है। इनके जो डिप्टी स्पीकर है, इसके अलावा स्पीकर है, इन्होंने भी नो कॉन्फिडेंस मोशन को जो यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया था, तो बिल्कुल ये असंवैधानिक है। अब पाकिस्तान की जो हायर अथॉरिटी है वो यहाँ पे डिसाइड करेगी कि आने वाले समय में इनके साथ होना क्या है। और देखो इनको जो है यहाँ पे टाइट सिक्योरिटी में भी रखा गया था क्योंकि ये जो है देश ना छोड़ दें। कई खबरें यहाँ पे ये भी आ रही थी कि इमरान खान जो है देश भी छोड़ सकते हैं। तो एट लास्ट आई होप कि आपको जो इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा। अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।